Itna Sasta makan ka bhi nahin Milega. अगर आप इस बने हुए मकान को खरीदना चाहते हैं तो टाइटल और थंबनेल पे आपको पता ही चल गया होगा कि ये मकान कितने का है। तो मैं आपको कीमत एक बार फिर से बता देते हैं इस मकान की। ये मकान आपको मिलेगा मात्र सत्तर हज़ार रुपये में, जो कि इसमें किसी भी तरह का आपको विवाद देखने को नहीं मिलता है। तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हो खरीद सकते हैं। पूरी डिटेल आपको हम इस वीडियो के माध्यम से आपको देंगे। अगर आपको मालिक का मोबाइल नंबर चाहिए तो मैं आपको मालिक का नंबर ही इस वीडियो में आपको दे दूंगा। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, और अगर आप भी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपने मकान या फिर अपने ज़मीन को बेचना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिल जाता है। इसमें आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपका मकान कहाँ पे है, किस कीमत में है, किस लोकेशन पे है। मैं उसकी वीडियो आपको बिल्कुल फ्री में बना दूंगा और अपने चैनल पे बिल्कुल फ्री में आपकी वीडियो अपलोड की जाएगी। इससे ना आपसे वीडियो बनाने को कोई पैसा ली जाएगा, ना ही मकान बिकने पर आपसे कमीशन बिल्कुल भी नहीं ली जाती है। तो चलिए हम आपको इस बने हुए मकान के बारे में अधिक जानकारी दे देते हैं। ये जो बना हुआ मकान आपको दिखाया जा रहा है ये आपको मिल जाएगा सिर्फ 600 स्क्वायर फुट में आपको ये मकान देखने को मिल जाता है, क्योंकि इस मकान के अंदर आपको लैट्रिन मिल जाएगी, बाथरूम मिल जाएगा और सारी सुविधाएं आपको इस बने हुए मकान के अंदर देखने को मिल जाती हैं। बात कर लेते हैं कमरे की, तो यहाँ पे आपको तीन कमरे भी देखने को मिल जाते हैं इस मकान के अंदर, और यहाँ पे डाइनिंग एरिया हॉल भी देखने को मिल जाएगा और गाड़ी की पार्किंग की भी सुविधा दी गई है। इसके जस्ट साइड से आपको रास्ता मिल जाएगा, जो कि अभी तक कच्चा ही रास्ता है, लेकिन ये कुछ ही दिनों बाद यहाँ पे पक्का रास्ता आपको आरसीसी का देखने को मिल जाएगा। तो हम आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको लाइव प्रूफ करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको मिल जाएगा मेन गेट, और ये मेन गेट काफ़ी सुंदर क्वालिटी के साथ आपको मेन गेट भी देखने को मिल जाता है। चलिए हम आपको अंदर की तरफ ले चलते हैं। अंदर की तरफ जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पे स्टोर रूम आपको मिल जाएगा। यहाँ से आपको जीने भी मिल जाएंगे और ये जीने पे पत्थर भी लगा हुआ है, आपको वीडियो में भी दिखाया गया है। यहाँ पे आपको लैट्रिन भी देखने को मिल जाएगी और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि टाइल्स भी लगी हुई है। लैट्रिन के अंदर चारों तरफ आपको टाइल्स भी देखने को मिल जाएगी और यहाँ पे आपको जीने भी मिल जाएंगे और ये जीने काफ़ी सुंदर क्वालिटी के साथ आपको जीने भी देखने को मिल जाते हैं। जीने के साथ आपको रेलिंग भी देखने को मिल जाएगी। ये आपको मिल जाता है बेडरूम और इसके जस्ट साइड से आपको मिल जाएगा किचन, और ये किचन काफ़ी अच्छी कंडीशन के साथ बना हुआ है। तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं खरीद सकते हैं। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब लिखा दिखा दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर लेना है ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो जो आएंगी वो सबसे पहले आपको मिल जाएंगी। तो चलिए हम आपको इस वीडियो के माध्यम से और भी जानकारियाँ इसमें दे देते हैं कि इसमें आपको कौन-कौन सी सुविधाएं देखने को मिल जाती हैं।
यहाँ पे आपको कवर क्षेत्र मिल जाएगा और ये कवर क्षेत्र काफ़ी सुंदर क्वालिटी के साथ आपको यहाँ पे कवर क्षेत्र भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको अंदर का व्यू दिखाया गया है और अंदर का व्यू काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और ये आपको बाहर का व्यू दिखाया गया है। बाहर का व्यू आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको बाहर का व्यू भी देखने को मिल जाएगा। और इसके जस्ट साइड से आप वो रास्ता देख ही सकते हैं, रास्ता काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो मैं आपको सारी जानकारी दे दिया है और मैं ये बता देता हूँ कि अगर आप इससे बने हुए मकान को खरीदना चाहते हैं तो मैं आपको पानी की व्यवस्था बता देते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाएगी एक सरकारी टंकी है जो कि यहाँ से लगभग 500 मीटर की दूरी पर चल के बनी हुई है। वहाँ से आपको पानी यहाँ पे 24 घंटे मिलता रहेगा। अगर आप अपना पर्सनल यहाँ पे पानी से अन्य चीज़ें लगवाना चाहते हैं, जैसे समरसेबल या बोरवेल या नल लगवाना चाहते हैं, तो मैं आपको यहाँ का वाटर लेवल बता देते हैं। यहाँ पे आपको जो वाटर लेवल मिलेगा ये आपको 180 फुट के यहाँ पे वाटर लेवल आपको देखने को मिल जाता है। तो अगर आप समरसेबल या बोरवेल या पानी से अन्य रिलेटेड चीज़ें यहाँ पे आप लगवाना चाहते हैं तो लगवा सकते हैं। बात कर लेते हैं मकान बेचने कॉर्नर का नाम, तो मैं आपको मालिक का नाम भी बता देते हैं। ये मकान आपको मिल जाता है रवि कुमार के नाम से। जी हाँ दोस्तों, ये मकान आपको रवि कुमार के नाम से ही मकान देखने को मिल जाएगा, जो कि इस बने हुए मकान में आपको किसी भी तरह का विवाद देखने को नहीं मिलेगा। और ये जो मकान है ये इनका स्वयं का खरीदा हुआ मकान है, जो कि इसमें किसी भी तरह का आपको विवाद देखने को नहीं मिलेगा। बात कर लेते हैं मार्केट की, तो मैं आपको मार्केट भी बता देता हूँ। इस बने हुए मकान से लगभग आपको 200 मीटर की दूरी पर चल के आपको बड़ा सा मार्केट भी मिल जाएगा। तीन किलोमीटर की दूरी पर चल के आपको मिल जाता है पेट्रोल टंकी। और फोर लाइन की बात करें तो फोर लाइन हाईवे आपको हम बता देते हैं। फोर लाइन हाईवे आपको सिर्फ मिल जाएगा दो किलोमीटर की दूरी पर चल के आपको फोर लाइन हाईवे भी देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो मैं आपको इसका करेक्ट लोकेशन भी बता देते हैं कि ये बना हुआ मकान आपको कहाँ पे देखने को मिल जाएगा। स्टेट की बात करें तो स्टेट यहाँ पे काफ़ी अच्छा है, हम आपको जानकारी दे देते हैं। चलिए हम आपको जानकारी दिखा देते हैं यहाँ की स्टेट यहाँ पे कौन सा लग रहा है। यहाँ पे जो स्टेट लग रहा है ये मध्य प्रदेश है और मध्य प्रदेश में आपको जिला जो मिलेगा ये राजगढ़ है। जी हाँ, राजगढ़ में आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाएगा।
बात करते हैं टोले, जो टोला यहाँ पे लग रहा है, इस टोले का नाम है शिवपुरी। शिवपुरी धाम यहाँ पे है और यहीं पे आपको ये बना हुआ मकान देखने को मिल जाता है। तो अगर आप इस लोकेशन को छोड़कर किसी दूसरे लोकेशन पे बने हुए मकान को खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिल जाता है। इसमें आप मुझसे वहाँ पे पूरी डिटेल लिखेंगे कि स्टेट कौन सा लगेगा वहाँ पे जहाँ पे आप मकान खरीदना चाहते हैं, ज़िला कौन सा चाहिए, ये सारी डिटेल आप वहाँ पे लिख दीजिए। वहाँ के जो प्रॉपर्टी डीलर हैं वहाँ से मैं संपर्क करूँगा, वहाँ की हमारी वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड की जाएगी। तो अगर आप इस बने हुए मकान को खरीदना चाहते हैं तो मालिक का मोबाइल नंबर हम आपको बता देते हैं, आप नोट कर सकते हैं। मालिक का नंबर है nine seven four nine one four seven one nine. यह मैंने आपको मालिक का मोबाइल नंबर दे दिया है। अगर आपको ज़्यादा जानकारी प्राप्त करनी है तो इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। पूरी डिटेल आप घर बैठे इस मालिक से संपर्क करके इस बने हुए मकान को खरीद सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब लिखा दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक घंटी आ जाएगी, उस घंटी पे आल आल पे सेलेक्ट कर लेना है ताकि जो हमारी लेटेस्ट वीडियो आने वाली है, जो कि बहुत ही कम कीमत में वो होंगी, तो सबसे पहले आपको मिल जाएंगी और सबसे पहले उसे आप खरीद सकते हो। अगर आप भी इस बने हुए मकान को खरीदना चाहते हैं तो मेरा इसमें पैसे का कोई भी लेन देन नहीं होता है। ज़मीन खरीदने से पहले, मकान खरीदने से पहले कागज़, ये सारी डिटेल आप ही को दे, देखना पड़ेगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि जो आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन होगी वो सबसे पहले आपको मिल जाएगी।